नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं रीट शिक्षक भर्ती 2020 हिंदी के जो टॉपिक वाइज टेस्ट चल रहे हैं उसका दूसरा टेस्ट है और आज हम सर्वनाम के कुल इकतीस प्रश्न देखने वाले हैं। आपको 25 सही करके बताने हैं मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत अच्छे क्वेश्चनों का लेवल रहेगा और आपकी तैयारी शानदार हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों आज का सेशन शुरू करते हैं। दोस्तों आपको लास्ट में बताना है कि आपके इकतीस में से कितने क्वेश्चन सही होते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि हमें मोटिवेशन मिले और अपनी राय ज़रूर देना है कि टेस्ट आपको कैसा लगा। तो चलिए दोस्तों पहला क्वेश्चन है आपका, वह सर्वनाम है उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष या अनिश्चयवाचक। तो प्यारे साथियों वह जो सर्वनाम है उसमें है अन्य पुरुष सर्वनाम। से ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा पहले क्वेश्चन का। साथियों दूसरा क्वेश्चन है ये वाला, निम्न में से मध्यम पुरुष सर्वनाम कौन सा है? मैं, वह, उसे या तुम्हारा। प्यारे साथियों इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपके ऑप्शन नंबर दे, तुम्हारा जो है वो मध्यम पुरुष सर्वनाम है। तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं मेरे प्यारे साथियों। तीसरा क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न में से निश्चयवाचक सर्वनाम किसमें कौन सा है? यह, वह, उन्होंने तुमसे, उसे, हमें या तुम्हें, उन्हें। तो प्यारे साथियों यहाँ पर जो निश्चयवाचक सर्वनाम है वह यह, यह और वह हो जाएगा। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा तीसरे क्वेश्चन का। चौथा क्वेश्चन है प्यारे साथियों, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द को क्या कहा जाता है? सर्वनाम, विशेषण, क्रिया या अव्यय। तो प्यारे साथियों उन्हें सर्वनाम कहा जाता है। आपका ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों पांचवा क्वेश्चन आपके सामने है, ये क्वेश्चन नंबर पाँच है मेरे साथियों। निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में सर्वनाम अशुद्ध प्रयोग हुआ है? सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है। वह स्वयं यहाँ नहीं आना चाहती, आपके आग्रह पर दिल्ली जा रहा हूँ, मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा, मुझे इस बैठक की सूचना नहीं थी। अशुद्ध का पूछा है प्यारे साथियों, इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर छह राइट आंसर हो जाएगा, मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा, ये वाला अशुद्ध है। चलिए दोस्तों छह नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? ये जो मुझे है किस प्रकार का सर्वनाम है? उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष या उक्त कोई नहीं। तो प्यारे साथियों ये उत्तम पुरुष का उदाहरण है। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा छठे क्वेश्चन का। सातवां क्वेश्चन यह है कि सर्वनाम के कितने प्रकार हैं? चार, पाँच, छः या सात। तो प्यारे साथियों सर्वनाम छह प्रकार के होते हैं। आपका ऑप्शन नंबर छः राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक का बटन जल्दी से दबा दीजिए। आठवां क्वेश्चन है मेरे साथियों, निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? ऑप्शन है क्या, कुछ, कौन या यह। तो प्यारे साथियों इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा दे ऑप्शन यह वाला। नेक्स्ट है नम्मा क्वेश्चन दोस्तों, इनमें से अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? कौन, जो, कोई या वह। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर से ऑप्शन हो जाएगा कोई, अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। अगला है दसवां क्वेश्चन, यह घोड़ा अच्छा है, इस वाक्य में यह क्या है? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण या सार्वनामिक विशेषण। तो प्यारे दोस्तों यह है सर्वनाम, आपका बे ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला है ग्यारहवां क्वेश्चन, संबंधवाचक सर्वनाम बताएं, कोई, कौन, जो या वह। तो प्यारे साथियों ग्यारहवें का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर से, जो जो है वह संबंधवाचक सर्वनाम है। बारहवां क्वेश्चन है प्यारे साथियों, मैं, मेरी और मेरी आदि शब्द सर्वनाम कहलाते हैं, पुरुषवाचक, निजवाचक, संबंधवाचक या प्रश्नवाचक। तो प्यारे दोस्तों ये पुरुषवाचक कहलाते हैं, ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा बारहवें का। तेरहवां क्वेश्चन है मेरे प्यारे दोस्तों, पुरुषवाचक सर्वनाम के भेद हैं चार, तीन या दो या एक। तो पुरुषवाचक सर्वनाम के प्यारे साथियों तीन भेद होते हैं, आपका बे ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौदहवां क्वेश्चन है, उत्तम पुरुष वाचक सर्वनाम का उदाहरण कौन सा है? तुम्हारा, उसका, कौन या हमारा। तो उत्तम पुरुष का जो सर्वनाम का उदाहरण है वो है हमारा, दे ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। पंद्रहवां क्वेश्चन है मेरे प्यारे साथियों, अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम कौन सा है? तुम, मैं, इसका या आप। तो दोस्तों यहाँ पर अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम है इसका, आपका से राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट है सोलहवां क्वेश्चन दोस्तों, सोलहवां क्वेश्चन पहुंच चुके हैं। यह, वह, ये, वे आदि में सर्वनाम कौन सा है? निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक या निजवाचक। तो दोस्तों ये अ निश्चयवाचक सर्वनाम है, ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा सोलहवें का। सत्रहवां क्वेश्चन है दोस्तों, सत्रहवां, कोई कुछ शब्दों में कौन सा सर्वनाम है? पुरुषवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक या निजवाचक। तो प्यारे साथियों इसका जो राइट आंसर है वो अनिश्चयवाचक, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अठारहवां क्वेश्चन प्यारे साथियों आपके सामने है, संबंधवाचक सर्वनाम वाला शब्द कौन सा है? यह, वह, जो या आप। तो प्यारे साथियों जो यहाँ पर जो है वो संबंधवाचक सर्वनाम है, से ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना इसका, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जिसकी लाठी उसकी भैंस वाक्य में रेखांकित शब्द क्या है? उसकी ये रेखांकित है। पुरुषवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम या संबंधवाचक सर्वनाम। तो इसमें जो देर ऑप्शन है आपका संबंधवाचक सर्वनाम राइट आंसर हो जाएगा उन्नीसवें का। बीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, ये वाला बीसवां आ चुका है। बीसवां क्वेश्चन है मेरे प्यारे साथियों, इस किसको, क्या, कहाँ आदि शब्द किस सर्वनाम के उदाहरण है? संबंधवाचक, निजवाचक, पुरुषवाचक या प्रश्नवाचक। तो प्यारे साथियों बीसवें का राइट आंसर प्रश्नवाचक, दे ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। इक्कीसवां है, किसने, कौन में कौन सा सर्वनाम है? प्रश्नवाचक, निजवाचक, पुरुषवाचक या निश्चयवाचक। तो दोस्तों ये भी प्रश्नवाचक का उदाहरण है, ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला है बाईसवां, यह काम मैं आप कर लूँगा वाक्य में है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, पुरुषवाचक सर्वनाम, निजवाचक का सर्वनाम, संबंधवाचक का सर्वनाम। तो प्यारे साथियों ये निजवाचक सर्वनाम है, से ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। तेईसवां क्वेश्चन है दोस्तों, जहां आप शब्द का प्रयोग के लिए हो तो वहाँ सर्वनाम कौन सा होगा? आप शब्द का प्रयोग अपने लिए होता है तो वहाँ सर्वनाम कौन सा होता है, ये पूछा है। निजवाचक, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक या कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा, निजवाचक। बाईसवां क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों मेरे प्यारे साथियों, बाईसवां भी इंपॉर्टेंट है। जो देता है सो लेता है, वाक्य में रेखा के शब्दों में कौन सा सर्वनाम प्रयुक्त हुआ है? निजवाचक, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक या पुरुषवाचक। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा बे ऑप्शन, बे ऑप्शन संबंधवाचक राइट आंसर है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों तेईसवां क्वेश्चन, मध्यम पुरुष पुरुषवाचक सर्वनाम का कौन सा उदाहरण है? आपका, मैं, यह, मेरा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ए ऑप्शन। चौबीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, चौबीसवां क्वेश्चन है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण कौन सा है? ऑप्शन है कोई आ रहा है, कौन गाना गाएगा, वे लोग आगे, वह पुस्तक मेरी है। तो प्यारे साथियों इसका जो राइट आंसर है अनिश्चयवाचक का हो जाएगा कोई आ रहा है, ए ऑप्शन आपका, ठीक है। पच्चीसवां क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। पच्चीसवां क्वेश्चन है, पानी में कुछ गिर गया, वाक्य में रेखांकित शब्द सर्वनाम कौन सा है? प्रश्नवाचक, निजवाचक, अनिश्चयवाचक या पुरुषवाचक। तो प्यारे साथियों इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा अनिश्चयवाचक, कोई जो है अनिश्चयवाचक है, से ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। छब्बीसवां क्वेश्चन है प्यारे साथियों, निश्चयवाचक सर्वनाम के प्रयोग वाला वाक्य कौन सा है? जो करेगा सो भरेगा, यह गांव, ये मेरा गांव है, छात्र कहाँ गया या कोई अच्छा है वह नहीं। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा निश्चयवाचक का यह मेरा गांव है, बे ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। सत्ताईसवां क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, किस कारक में सर्वनाम शब्दों का प्रयोग नहीं हुआ है, नहीं होता है? संबोधन कारक, कर्म कारक, संप्रदान कारक या अपादान कारक। तो प्यारे दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपके संबोधन कारक, ठीक है, ए ऑप्शन। अगला है प्यारे साथियों, सर्वनाम शब्द का अर्थ क्या है? उपनाम, सबका नाम, उसका नाम या मेरा नाम। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा बे ऑप्शन, सबका नाम। आज की क्लास का अंतिम प्रश्न, इकतीस परसेंट टोटल थे। आज की क्लास का अंतिम प्रश्न है, सर्वनाम शब्दों का उपयोग प्राय क्यों किया जाता है? पुनरुक्ति दोष निवारण में, शब्दकोश के लिए, विचार विमर्श के लिए या उक्त सभी के लिए। तो प्यारे साथियों पुनरुक्ति दोष निवारण ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा अंतिम प्रश्न का। प्यारे साथियों पहले आपको बताना है टेस्ट कैसा लगा, ठीक है, कमेंट करना आपको टेस्ट कैसा लगा। और दूसरा दोस्तों बाद में बताना है कि आपके इकतीस में से सर्वनाम वाले टॉपिक में कितने क्वेश्चन सही हुए।
आपको जो ये टॉपिक वाइज टेस्ट चल रहा है, संस्कृत का बारह बजे चल रहा है दोपहर को और छः बजे शाम को हिंदी का चल रहा है और सुबह सात बजे साइकोलॉजी की टेस्ट चल रही है। टॉपिक वाइज टेस्ट में आपको मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, अच्छा लग रहा है, जारी रखें इसको या नहीं रखें, दोस्तों ज़रूर आप अपनी राय दें। दोस्तों मिलते हैं एक नए सेशन के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।